किसी को क्या ऐतराज हो सकता है? अभद्रता, असंसदीय वाक्यों का प्रयोग, गाली गलौज की भाषा। Social Media पर आए दिनों लोगों का अपमान हो रहा है। अपने शिकायतों को, अपने आरोपों को हम शालीन और संयत शब्दों में भी कह सकते हैं। दरअसल इंटरनेट और सोशल मीडिया का उपयोग सकारात्मक उद्देश्यों के लिए किया जाना चाहिए। ज्ञानवर्धन के लिए बहुत सारी सूचनाओं का आदान प्रदान और दुनिया में कई ऐसे अवसर हैं जिन्हें प्राप्त आप कर सकते हैं, लेकिन आज जिस तरह से गाली गलौज की भाषा ने तमाम सकारात्मक उद्देश्यों पर स्थान जमा लिया है, उससे निसंदेह सोशल मीडिया की उपयोगिता पर सवाल खड़े होने लगे हैं। इसीलिए ये सही दिशा में उठाया हुआ सही कदम है।
बिहार सरकार तो माने नमूना सरकार है। आपको याद है कि जब प्रवासी मजदूर लौट के आ रहे थे लॉकडाउन में, उस समय भी पुलिस के एक सीनियर पदाधिकारी ने ये बयान दिया था कि इनके आने की वजह से बिहार में अपराध बढ़ रहा है। अब उसी तरह का ये जो है माने खबर आ रही है, कौन तय करेगा कि क्या अपमानजनक है, क्या आपत्तिजनक है, इसको डिसाइड कौन करेगा? नीतीश जी करेंगे कि माने जो बयान देने वाले पुलिस के पदाधिकारी हैं वो करेंगे? ये आपत्तिजनक क्या होता है? जो लोकतंत्र में लोगों का अधिकार है आलोचना करना, सरकार की आलोचना करना, और सरकार की आलोचना होगी, कहे, कहेगा कि नहीं साहब अपराध बढ़ गया, तो पुलिस का पदाधिकारी कहेगा कि आपत्तिजनक बयान है भाई, आप कैसे कह रहे हैं कि अपराध बंद हो गया, और आपके खिलाफ मुकदमा कर देगा। कहा जाएगा कि सरकार में भ्रष्टाचार बढ़ा है, तो कहेंगे कहाँ है साहब भ्रष्टाचार बढ़ा है। ये बहुत ही गंदी बात है और हमको नहीं समझ में आ रहा है कि नीतीश कुमार का नियंत्रण जो है अपने प्रशासन पर है या नहीं है, या नीतीश कुमार के सहमति से इस तरह का बयान या इस तरह का सर्कुलर जारी होता है, ये कहना मुश्किल है। लेकिन ये बहुत ही निंदनीय है और ये तानाशाही मिजाज का परिचायक है। लोकतंत्र में इस तरह की का सर्कुलर सरकारी पदाधिकारी के तरफ से ये निकलना जो है बिल्कुल आश्चर्यजनक है। हम लोग लंबे अरसे से मैंने सरकारों को देख रहे हैं, श्री बाबू के सरकार से लेके अभी तक, लेकिन किसी भी सरकार ने इस तरह का कोई सर्कुलर नहीं जारी किया है कि आपत्तिजनक होगा तो मुकदमा हो जाएगा। ये जोगी जी के रास्ते पर लगता है कि चल रहे हैं नीतीश कुमार जी।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।